हिमाचा पदेश में इस बार मौनसून लगभग एक सप्ताह की देरी से आएगा लेकिन राजे के अधिकांश इलाकों में मौनसून पूर्व की वर्षा का क्रम शुरू हो गया है पिछले 24 गंटों में राजे के अधिकांश इलाकों में जोरदार वर्षा हुई जिससे लंबे समय से चला आ रहा सूखे का दौर स्माप्त हुआ है सौलन जिले की कसौली में सरभादिक 89 मिलिमीटर वर्षा दर्श की गई इसके अलावा बिजगडी में 76, धर्मपूर में 72, चायल में 79, सुन्दरनगर में 61 और शिमल में करीब 43 मिलिमीटर वर्षा हुई शिमनसित मौसम कार्याले की निदेशक मनमोन सिंग ने बताया कि अगले 4-5 दिन राजे में मौनसुन पूरुव वर्षा का करम जारी रह सकता है इस बीच सोलन सहित अन्यक्षेत्रों के किसानों ने लंबे समय बाद हुई इस वर्षा के बाद रहत की सांस ली है तोरी दाहत मिली है और थोड़ी गराब अटाईगी इसे बहुत बढ़ी अलाव होगा फसल अच्छी आएगी पहले जो फसल सूखने के कागार पे थी वह अब अच्छी फसल होगी और बहुत बढ़ी आ होगा पहले असा है जी मलोड टिमाटर ठी रहे शिम्ला मिर्च और बर्खा नहां होने के वज़ा से सूख रहे थे और अब बारिच होने की से जो है वह ज़िप होने के मीद है आज भी राजिके अधिकांश क्षेत्रों में बादल चाए रहे और कई इलाकों में रुक रुक कर हलकी वर्षा होती रही इस वर्षा के बाद मौसम सुखाबना हो गया है और लोगों को गर्मी से राहत मिली है ब्यूर पोर्ट डिडी न्यूज शिबला